एक दिन मया ने श्रंगार किया, श्रंगार करके मया ने क्या किया, कनिया के हाद में माखन रोटी पकड़ा दि, माखन रोटी पहले छोटे जबाब थे तो मया घी के साथ रोटी चुपढ़ के देती थे, याद होगा आप सब को, अब तो एड़वांस समय आ गया, मेगी पर ह मग है क्यों तो गणिया को घी रोटी प्रकड़ाई कनिया जा रहे hell Senhor घणे क इसकरन तब तक शिरकाग भुषंडी जी आये आहे दया तक नुजए बनावोक्त पर उसमिन और पतलन गागए थे अज भी रोटी लेके भागएए अज भी कहा महाराज की जय हो कनिया बोले तुम आ गए बोले हाँ सरकार आप जब जब आओगे हम आएगे अब भक्त वही सबसे बड़ा वो हर जो हर जगे भगवान को खूज ले आ गए सरकार त्रेता युग में जब राम जी पैदा भे जनम लिया राम जी ने तो काग बुसंडी जी गए देखने तो राम जी दही के लिए रो रहे थे दही भात के लिए तो काग बुसंडी जी को संदे हो गया ये कैसा भगवान जो दही भात के लिए रो रहा तो संका हो गई तो उड़ने लगे तो भगवान राम ने ऐसे हाथ उठाया, तो हाथ उठाया, तो काग बुसुंडी जी उड़ते उड़ते तीनों लोक में चले गए, वो हाथ राम जी का पीछे ही लगा, जहां भी जाते वही राम जी का हाथ, लोट करके राम जी के चरड़ों में आए, रागाओ अब बस करो, हम समझ गए सब जगे आप ही आप है राम जी ने का अभी पूरी तरीके से नहीं समझे बहुत अभी बाहर समझे भी भीतर तो जाओ और क्या किया काग बुसंडी को पेट के अंदर भेजा और जैसे पेट के अंदर गए सुदेखा, अतल, सुतल, पाताल, घुवन, भूमंडल, सारे ब्रह्मलोक, ब्रह्मांड, प्रत्वी, सूरी, रसातल, तल, सब भगवान के पेट में तुरंत भाग आए राम जी ने का क्या हुआ बड़ी जल्दी आ गए बोले सरकार हम समझते थे सब जगे आप ही है लेकिन अंदर जाके पता चला कि आपके अंदर ही सब कुछ है, माहर कुछ नहीं है आपकी लीला परम पारे आज भी काक बुसुंडी जी आ गए तो काक बुसुंडी ने भगवान के हाथ में माखन रोटी देखी तो कहा प्रभु एक बत बताओ, अब आगे कौन सी लीला करने वाले हो तो काक बुसुंडी से भगवान ने कहा अब आगे माखन चोरी की लीला करने वाले है वोने अच्छा माखन चोरी, वोने हाँ तो काक बुसुंडी ने कहा तुम कल माखन चोरी करोगे हम आज ही कर लेते हैं अब हाथ से कनिया के रोटी माखन छीनी अब काज मुशंडी जी उड़ गए रस्कान दाज जी ने इस भाव को बड़े सुन्दर तरीके से लिखा है धूरी भरे अतिसो भीत स्याम तैसी बनी सिर सुन्दर छोटी खेलत खात फिरे अंगना अग पैज निबा जत पीरी कछोटी या छविको रस्कान विलोकत बारत का मकला निदि कोटी काग के भाग बड़े सजनी हरी हाथ सुले गयो माखन रोटी रस्कान के दन्य काग मुसुली के भाग दन्य उस कवा के भाग आज देखो तो भगवान के हाथ की जूठी रोटी खाने का सव भाग के मिल रहा है मुझसे अच्छा तो वो कवा है जो भगवान का अंग संग पा रहा है दन्य है वो काग मुझसे अच्छी वो ये शोदा है जो कनया को डांट लगाती